यूनिवर्सिटी की फाइनल ईयर की एग्जाम कैंसिल कराने को लेकर किए गए केस की सुप्रीम कोर्ट में आज हियरिंग है। अगर आज इसके बारे में फैसला आता है तो इसका इफेक्ट NEET व JEE Postpone पर अवश्य ही पड़ेगा। आज अगर सुप्रीम कोर्ट में स्टूडेंट के फेवर में फैसला आता है और सितंबर में होने वाली यूनिवर्सिटी की फाइनल ईयर की एग्जाम को कोविड 19 के मद्देनज़र रखते हुए कैंसिल किया जाता है तो NEET व JEE Postpone का केस जो सुप्रीम कोर्ट में 11 स्टेट के 11 स्टूडेंट ने किया है वो स्ट्रॉन्ग हो जाता है। इसके विपरीत अगर सुप्रीम कोर्ट फैसला यूजीसी के पक्ष में देता है और एग्जाम कंडक्ट करवाने का फैसला लिया जाता है तो गुजरात के पेरेंट एसोसिएशन ने जो 13 सितंबर को NEET कंडक्ट करवाने की जो डिमांड की है उसका केस स्ट्रॉन्ग हो जाता है। तो कहीं ना कहीं इसके डिसीजन का NEET व JEE Postpone पर कुछ ना कुछ इफेक्ट जरूर होगा। तीसरा विकल्प ये भी है कि आज की सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट द्वारा डिसीजन न देकर नेक्स्ट हियरिंग डेट भी दी जा सकती है। अगर एक नज़र हम इस केस पर डालें तो डिसीजन स्टूडेंट के फेवर में जाता नज़र आ रहा है, क्योंकि महाराष्ट्र और दिल्ली गवर्नमेंट ने साफ कहा है कि वो सितंबर में एग्जाम कंडक्ट करवाने की स्थिति में नहीं है। काफ़ी सारे Exam centre कोविड सेंटर बन चुके हैं। इसके अलावा कुछ अन्य स्टेट भी जैसे हरियाणा, राजस्थान भी एग्जाम कंडक्ट करवाने के पक्ष में नहीं है। तो वेट करते हैं आज के सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन का क्या रहता है। सुप्रीम कोर्ट डिसीजन यूजीसी के पक्ष में देता है या फिर स्टूडेंट के पक्ष में देता है या फिर नेक्स्ट हियरिंग देता है। तो इसका जो भी फैसला होगा, जो भी डिसीजन होगा आज सुप्रीम कोर्ट का, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।